कि इतने कम समय में आप लोगों ने अच्छी जगावा नहीं है और एक प्रकार से ग्रासूर्ट लिवल की जो बारिक-बारिक जानकारिया है वो शायद आपके माध्यम से जल्दी पहुंचती है तो आपकी पूरे टीम बाधाई के पात रहे हैं कि पहला सवाल हमारा यह है कि आजकल राहुल गांधी और अरविंद के जीवाल को लेकर पाकिस्तान में इतना इंडोस्मेंट क्यों मिल रहा है आपको क्या लगता है और 370 खत्म होने से लेकर आज तक हर मौके पर पाकिस्तान से उनके पक्ष में आबादे आते हैं देखें चुनाव भारत का है और भारत का लोगतंतर बहुत ही मैचोड है तंदुरस परंपराएं है और भारत के मतदाता भी बाहार की किसी भी हरकतों से प्रभावित में होने वाले मतदाता नहीं है मैंने जानता हूँ कि कुछी लोग हैं जिनको हमारे साथ दुष्मनी रखने वाले लोग क्यों पसंद करते हैं कुछी लोग हैं जिनके समर्थन में आवाज वहां से क्यों उड़ती हैं अब ये बहुत बड़ी जाजपरताल का या घंबीर विशह है और मुझे नहीं लगता है कि मुझे जिस पत पर मैं बैठा हूँ वहां से ऐसे विशहों पर कोई कॉमेंट करनी चाहिए लेकिन आपकी चिंता में समझ सकता हूँ अगली सरकार जब आपके आईगी तो आप क्या करने जा रहे हैं क्या जंता से लूटा हुआ पैसा उनको वापस किसी योजना या विशेश नीती के जरिये क्या वापस पहुचाने की कोई योजना है आपका सवाल बहुत ही आप देखें हिंदुस्तान का मानस क्या है भारत के लोग बस्टाचार से तंग आ चुके हैं दिमक की तरह बस्टाचार देश की सारी विवस्थाओं को खोखला कर रहा है बस्टाचार के लिए आवाज भी बहुत उठती हैं जब मैं 2013-2014 में चुनाव के समय बाशन करता था और मैं बस्टाचार की बातें बताता था तो लोग अपना रोश्वेक्त करते थे लोग चाहते थे लहां कुछ होना चाहिए अब हमने आकर के सिस्टेमेटिकली उन चीजों को करने पर बल दिया कि सिस्टिम में से कौन से दोस हैं अगर देश पॉलिसी डिवन है ब्लैक एंड वाइट में चीजे अविलेबल है यह कर सकते हो यह नहीं कर सकते हो यह आपकी लिमिट है इस लिमिट के बाहर जाना है तो आप नहीं कर से तो कोई और करेगा मैंने उस पर बल दिया यह वास ही है कि लेकिन ग्रे अरिया मिनिमल हो जाता है जब ब्लैक एंड वाइट में पॉलिसी होती है और उसके कारण डिस्क्रिमिनेशन के लिए कोई संभावना नहीं होती है तो हमने एक तो पॉलिसी डिवन ग जो स्कीम जीन के लिए है उन बेनिफिसरी को हंडेट परसंट जब हंडेट परसंट है तो लोगों को पता है मुझे मिलने ही वाला है तो करप्षन के लिए कोई जगा दूंडेगा नहीं है करप्षन करने वाले भी करनी सकते कोई कि कैसे कैसे कहेंगे हाँ हो सकता है किसी को जन्वरी मिनने वाला मार्च में मिले, अप्रिल में मिले, यह हो सकता है, लेकि उसको पता है कि मिलेगा, और मेरे इसाब से, saturation, corruption free governance की गारंटी देता है, saturation, social justice की गारंटी देता है, saturation, secularism की गारंटी देता है, ऐसे त्रिवीद benefit वाली हमारी दूसरी स्कीम, तीसरा मेरा प्रयास रहा कि maximum technology का उप्योग करना, technology पर भी क्योंकि record maintain होते हैं, ट्रांसपरंट से रहती हैं, अब direct benefit ट्रांसपर में का, अब 38 lakhs करोड रूपी करीब ट्रांसपर किये हमने, अगर राजी उगांदी के जमाने की बात करें, कि एक रूपय जाता है, पंदरा पैसा पहुंचता है, तो 38 lakhs करोड तो हो सकता है, 35 lakhs करोड रूपिया ऐसे ही गबन हो जाते हैं, तो हमने technology का भर पूर रूपयोग किया है, जहां तक corruption का सवाल है, देश मैं पहले क्या आवाज उड़ती थी, कि corruption तो हुआ, लेकि उन्हाने किसी छेटे आदमे को सुली पर चड़ा दिया, सामाने रूप से मिडिया में भी चरता होती थी, कि बड़े-बड़े मगरमत चूट जाते हैं, छोटे-छोटे लोगों को आप पकड़ करके दीजे निप्ता देते हो, फिर एक काले-खंडे साया, कि हमें पूछा जाता था, उन्नीस के पहले, कि आप तो बड़ी-बड़ी बाते करते थे, क्यों कादम नहीं उठाते हो, क्यों लोगों को यह नहीं करते हो, क्यों लोगों को यह नहीं करते हो, हम कहते हैं, यह हमारा काम नहीं है, यह independent agency कर रही है, और हम बद इराजे से कुछ नहीं करेंगे, जो भी होगा, हमारी सुचना यह ही है, zero tolerance, दूसरा, तथ्यों के आधार पर ही action होना चाहिए, perception के आधार पर नहीं होना चाहिए, तथ्यो चुटाने में महनत करनी पड़ती है, अब अपसरों ने महनत भी की, अब मगरमच पकड़ जाने लगे हैं, तो हमें सवाल पूछा जा रहा है, कि मगरमचों को क्यों पकड़ते हो, यह समझ में नहीं आता है, कि कौन सा गैंग है, खान मार्केट गैंग, जो कुछ लोगों क बचाने के लिए इस प्रकार के नेरेटिव घड़ती हैं, पहले आप ही कहते थे, छोटों को पकड़ते हो, बड़े चुट जाते हैं, जब सिस्टिम इमानदार इसे काम करने लगे, बड़े लोग पकड़े जाने लगे, तो आप चिलनाने लगे हो, दूसरा, पकड़ने का काम एक independent agency कानुल करती है, उसको जेल में रखना की बाहर रखना, उसके परति केस ठीक है, नहीं है, ये न्याय लेतर करता है, उसमें मोधी का कोई रोल नहीं है, elected body का कोई रोल नहीं है, लेकिन आजकर मैं हरान हूँ, दूसरा जो देश के लिए चिन्ता का विशह है, वो ब ब्रस्टा चार में पकड़े गए लोग या किसी को आरोब भी लगा तो लोग सो कदम दूर रहते थे आज तो ब्रस्ट लोगों को कंदे पर बिठा करके नाचने की पैसन हो गई है तीसरा प्रोब्लेम है जो लोग कल तक जिन बातों की वकालत करते थे आज अगर वही चीजे हो रही है तो उसका विरोत कर रहे हैं पहले तो बहुत लोग कहते थे सोन्यास के मैं बन करदो अजय मानते हैं और इसलिए मैं मानता हूँ आप जैसे मेडिया का काम है कि लोगों से कुछ एक भी पताइए छोटे लोग जलने आज जाने कि यह मगर मत जलने चाहिए पूछो नजरा पुब्लिक को क्या ओपिनियन है ओपिनियन बनाई है आप लोग अब हमारे देश में जो नेरेटिव घरने वाले लोग है उन्होंने देश के इतना नुक्सान किया पहले चीजे बाहर से आती थी तो कहते हैं देखिए देश को बेच रहे हैं सब बाहर से लाते हैं आज जब देश में बन रहा है तो यह लोग कहते हैं देखिए ग्लोबलाजिशन का जमाना है और आप लोग अपने देश की बाते करते हैं मैं समझ नहीं पाता हूं कि देश को इस प्रकार से γुम रहा करने वाले इन इलिमेंट से इसको कैसे बचाये जाए दूसरी बात है अगर अमेरिका में कोई कहता है बी अमेरिकन बाइरिकन उसको तो हम सीना टान करें गर्ब करते हैं लेकिन मोदी कहता है vocal for local तो लोगों को लगता है देखे ये globalization के खिलाब है तो इस प्रकार से लोगों को गुम्राख करने वाली की प्रवुत्ती चलती है जहां तक भारत जैसा देश जिसके पास manpower है skilled manpower है अब मैं ऐसी तो गलती नहीं कर सकता कि मैं गेहूं एक्सपोर्ट कर मैं तो चाहूंगा मेरे देश में गेहूं का आटा निकले मेरे देश में गेहूं का ब्रेड बने मेरे देश को लोगों को रोजगार मिले तो मेरा आतमंदिर भर भारत का जो mission है उसके पीछे पहला मेरा मेरी जो priority है मेरे देश के talent को आउसर मिले मेरे देश के युवां को का धन बाहर नजाए मेरे देश में natural resources है उसका value edition हो मेरे देश के अंदर किसान जो काम करता है उसकी जो product है उसका value edition हो the global market को capture करें और इसलिए मैं विदेश विभाग को भी कहा है कि मेरे आपकी सफलता को मैं तीन अधारों से देखूंगा एक भारत से कितना सावाण आप जिस देश में हैं वहां पर खरीदा जाता है दूसरा उस देश में बेस्ट टेक्नलोडियी कौन सी है जो अभी तक भारत में नहीं है वो टेक्निव भारत में कैसे आ सकती है और तीसरा उद देश में से कितने प्लिए भारत बहते नहीं आप यह मेरा क्राइटरिय रहे तो मैं हर चीज में center में मेरा nation center में मेरा भारत और नेशन फर्स इस मिज़ा से कि आप दानद्री जी एक तरफ तरफ आप जिश कर्मा के बारे में सोचते हैं कि नाई लोहार सुनार मोची पिनापी दरूरत पर हुआ यह तो थार दो से मिलते हैं तो फ्यांटैंस से उसके बारे में आप दो ढूरता है वह लोगों को भी बताते हैं इतनी स्ट्रेटेजी कैसे आप देखिए भारत भुवित्ताउं से भरा हुआ है और कोई देश एक पिलर पर बड़ा नहीं हो सकता है मैंने एक मिशन लिया हर डिस्ट्रिक का वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क्त पर भुवन बल दिया क्यों भारत इतना विविद्धिता भरा जाए देश है कि हर डिस्ट्रिक के पास अपनी आगी ताकत है मैं चाहता को इसको हम लोकों के सामने लाए और आज मैं कभी विदेश जाता हूं तो मुझे चीजे कौणनी ले के लिदा ₹ाफ गैशन का वे चिजेदा बाउन से लिद्रिक वन प्रोड़क देखता हूं और मुझा भव जाऊंग दवे लेकर जाऊंगा ऐए जांगा और अर्को लगता एक दिस पोगिये निया को देखिए द hasi भी लिद्ब ह नहीं होता है मेरे देश का मेरे देश में इतना पोटेंशल है मेरे देश को जानिए समझे और इस बार हमने जी ट्वेटि का उपयोग भारत को विश्व के अंदर भारत की पहचान बनाने के लिए दुनिया की भारत के पति कुरियोसिटी बड़े इसमेधर बड़ी सभलता प उन्होंने वो जगा को देखा, सुना भी नहीं था, देखा, वो अपने देश के साथ को रिलेट करने लगे, वो महां जाकर करने लगे, मैं देख रहा हूँ जी ट्वेंटी के कान लोग आज कल काफी टूरिस्टों के बेज रहे, तो मेरे देश का टूरिजम, उसी परकार दे मैं देखा कि मैंने स्टार्ट अप पढ़ोगी कि मिटिंग की थी, मैं वर्क्षप करता था, आज से मैं साथा शाल पहले, दत साल पहले, शुरू-शुरू मैं, यानि मैं चौदा में आया उसके पंदा सुरा के भीतर भीतर, मैंने जो नए स्टार्ट अप की दुनिया शु मैं जानता हूं कि वो विरादरी हमारे विचारों से काफी दूर है, मेरी सरकार से भी दूर है, लेकिन मेरा काम था, उनकी समस्याओं को समझो, क्योंकि बोलीवोर्ड, अगर ग्लोबल मार्केट में मुझे उप्योगी होता है, अगर मेरे तेलुकु फिल्म है, दुनिया मे पॉप्लर हो सकती है, मुझे तो ग्लोबल मार्केट लेना चाहिए, मेरे देश के हर चीज का, तो मैंने उसके तो आज यूटूब की दुनिया प्यादा हुई, तो मैंने उनको बुलाया, कभी आप देश की क्या मदद कर सकते हैं, तो इंफुएंसर्स को बुलाया, क्रेट समझे, मैंने देश को कहा, मेरी सरकार को, मैंने का मुझे अब गेमिंग में भारत के लेडर्सिप पक्के करनी है, इतना बड़ा फीचर मार्केट है, मेरे देश को अब तो अलिम्पिक में गेमिंग आया है, तो मैं उसमें जोड़ना चाहता हूँ, तो ऐसे सर विश्व मैं एक साथ काम करने के मैं पक्ष्मा हूँ, उसी पकार से देश की जो मुल्भुत विवस्ता हैं, आप उसको नजरंदार नहीं कर सकते हैं, हमें गाउं का एक मोची होगा, सोनार होगा, कपड़े सिलने वाला होगा, वो भी मेरे देश की बहुत बड़ी शक्ती है, मुझे उस को भी उतनाही तवज्जु देना होगा, और इसलिए मेरी सरकार का इंट्रिगेटर अप्रोच होता है, कॉम्प्रेंसिव अप्रोच होता है, होलिस्टिक अप्रोच होता है, अधानमंत्री जी, इसका विपक्ष में मजाद दिवाया अधा, लेकिन आपकी सरकार की आज की कि यह बात सही है कि हमारे देश में जो डिजिटल इंडिया मुवेंट में ने शुरू किया तो शुरू में आरूप क्या लगा इन्हों ने उन्हों लगा यह जो सर्विस प्रोवाइडर है उनकी बढ़ाई के लिए हो रहा है इनको समझ ही नहीं आए कि छेत्र की तरह बड़ा है और 21 सदी एक टेक्नोलोजी डिवन से चुरी है टेक्नोलोजी आईटी डिवन है आईटी इंफ्रेंस पाई एई आई बहुत बड़े प्रभावी छेत्र बदलते जा रहे हैं हमें फ्यूचरिस्टिक चीजों को देखना चाहिए आज अगर यूपी आई नहोता तो कोई मुझे बताए कोवीड की लड़ाई हम कैसे लड़ते दुनिया के समरुत देश भी अपने लोगों को पैसे होने के बावजूद भी दे नहीं पाए हम आराम से दे सकते हैं आज हम ग्यारा करोड किसानों को तीस सेगंड के अंदर पैसा भेज सकते हैं अब यूपी आई और इतनी यूजर फ्रेंली है को ये टायन हमारे देश के नौजवानों है वो ऐसी प्रोड़क्ट बना करके देते हैं कि कोई भी कॉमन मैन इसका उप्योग कर सकता है आज मैंने कैसे कितने ही लोग देखें जो अपना सोजेन मीडिया में अनुबव करते हैं पिए हमने च्छे मित्रों ने ताई किया कि छे महने तक जिब में एक पैसा नहीं रखेंगे और देखते हैं क्या होता है छे महने बोले बिना पैसे पूरी दुनिया में हम अपना काम कारोबार करके आ गए हमें कोई तकलिफ नहीं तो हर कसोटी पर खरा उतर रहा है तो यूपी आई ने इन एक प्रकार से फिंटेक की दुनिया में बहुत बड़ा रोल प्ले किया है और इसके करण इन दिनों भा भारता लीड कर रहा है और इसलिए दुर्बाइं के तो इस बात का है कि जब मैं इस विशो को चर्चा कर रहाता है तो देश के बड़े-बड़े विद्वान जो पार्लामेंट में बैठ रहे हैं मखोल उड़ाते थे मजाक उड़ाते थे उनको भारत के पोटेंशल का कि एक मैं उनके एस्पिरिशन को समझ पाता हूं जो पुरानी सोच है कि वह घर में अपने पहले पांच थे तो अब साथ पर जाएगा साथ पर नो ऐसा नहीं है वह पांच पर से भी सिधा सो पर जाना चाहता है आज का यू यू यूत हर शेत्र में वह बड़ा जंप लगा करना चाहता है हमें वह लॉंचिंग पर क्रिएट करने चाहिए ताकि हमारा यूद के एस्पिरेशन को हम फुलफील कर सके इसलिए यूद को समझना चाहिए मैं परिक्षा पर चर्चा करता हूं और मैंने देखा है कि मुझे लाख़ों यूवकों से ऐसी बात करने का मोका म वो एक नई जनरेशन है अगर सरकारें और सरकार की लीडर्शिप इस नई जनरेशन के एस्पिरेशन को समझने में विपल गई तो बहुत बड़ी गैप हो जाएगी आपने देखा हो का कोवीड में बहुत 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 चिंतिक था कि मेरे ये फर्स टाइम वोटर जो अगर चार दिवारों में फसे रहेंगे तो इनका बच्पन मर जाएगा उनके उनकी जिन्दकी जवानी आएगी नहीं वो बच्पन से सीथे बुड़ाबे में चला जाएगा ये गैप कौन भरेगा तो मैं उसके लिए चिंतिक था मैं उनसे वीडियो कांफर्म पर बात करत तो इजीली इंटरनेट का उप्योग करते हुए नई दुनिया की तरफ मुड़े और वो हुआ उसका हमें बेनिफिट हुआ है भारत ने कोवीड की मुसीबतों को आउसर में पलटने में बहुत बड़ा रोल किया है और आज जो डिजिटल रिवलुशन आया है फिंटक का जो रिवलुशन आया है वो हमने आपत्ती को अफसर में पलटा उसके कान आया है तो मैं टेक्नोलोजी के सामर्त को समझता हूं मैं टेक्नोलोजी को बढ़ावाद देना चाहता हूं नमस्कार भहिया मैं आरे आपको बहुत शुक्त आमना है आप बहुत प्रगेद्वी करें और देश को सही जानकारिया देते रहे तैंक्यू भहिया तैंक्यू